omshanti. उनतीस फरवरी के श्री वरदान में आपका स्वागत है। जो भी समय चल रहा है उसके प्रमाण हम अपनी अवस्था बना सकते हैं और उसके लिए स्मृति रहनी चाहिए, सिमरन करना चाहिए और करना क्या है वो आज हम समझेंगे सिमरन में। तो समय प्रमाण अपने भाग्य का सिमरन कर, खुशी और प्राप्तियों से भरपूर बनने वाले स्मृति स्वरूप भवा। किसका सिमरन कर? अपने खुशी और प्राप्तियों से भरपूर अपने भाग्य का सिमरन कर। भक्ति में आप स्मृति स्वरूप आत्माओं के यादगार रूप में भक्त अभी तक आपके हर कर्म की विशेषता का सिमरन करते अलौकिक अनुभवों में खो जाते हैं। तो आपने प्रैक्टिकल जीवन में कितने अनुभव प्राप्त किए होंगे कि जो भी हमने सोच, बोल, कर्म किए, उसके अनुसार जो भी हमने देखा होते हुए विश्व कल्याण के लिए, वो सारी बातें भक्त देवी देवताओं के सामने जाकर के उनकी महिमा करके, उनके सोच की, उनके बोल की, उनके कर्मों की, उनके नैनों की, उनके हस्त की, उनके मुख की, हर चीज़ की महिमा करते हैं, क्योंकि उन आत्माओं ने पूर्व जन्म में बहुत ऊँचे कर्म किए थे। सिर्फ जैसा समय, जैसा कर्म, वैसे स्वरूप की स्मृति इमर्ज रूप में अनुभव करो। जैसा समय हो, जैसा कर्म, वैसे स्वरूप की स्मृति इमर्ज रूप में अनुभव करो कि वो गुण, वो शक्तियाँ उस समय हमारे अंदर इमर्ज हो जाएं, जो कि वो सिचुएशन और उस समय चाहता है। तो बहुत विचित्र खुशी, विचित्र प्राप्तियों का भंडार बन जाएंगे। तो बहुत विचित्र, चित्र वाली नहीं, विचित्र खुशी, विचित्र प्राप्तियां, जिसका कोई फिजिकल या स्थूल स्वरूप नहीं है, विचित्र खुशी, विचित्र प्राप्तियों का भंडार बन जाएंगे। और दिल से यही अनहद गीत निकलेगा कि पाना था सो पा लिया। किसको? एक तो परमात्मा को, हमारे भाग्य विधाता को, हमें चढ़ती कला में ले जाने वाले को, हमें अपवित्र से पवित्र बनाने को वाले को, मतलब पतित से पावन बनाने वाले को, और साधारण नर या नारी से श्री नारायण या श्री लक्ष्मी बनाने वाले को पा लिया। omshanti.